हेलो दोस्तों, स्वागत है हमारे यूट्यूब चैनल में। और आज की क्लास में हम लोग पढ़ेंगे CGL 2021-22 परीक्षा में पूछे गए इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस के बारे में, जो कि जीके के हर एक सेगमेंट से रिलेटेड हैं और आगामी एसएससी एग्जाम के लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट रहने वाले हैं। तो चलिए स्टार्ट करते हैं आज की क्लास को और देखते हैं आज का सबसे पहला क्वेश्चन। और सबसे पहला क्वेश्चन है, निम्न में से किस भारतीय राज्य में आपको तिब्बती बौद्ध स्वर्ण मंदिर मिलेगा? देखिए, बौद्ध धर्म से रिलेटेड जो तिब्बती बौद्ध स्वर्ण मंदिर है वो आपको किस राज्य में मिलेगा? तो बेसिकली आप जो देखेंगे बौद्ध धर्म का ज़्यादा जो हमको प्रचार प्रसार देखने को मिलता है, यानी उससे रिलेटेड जो भी मठ हैं, मोनेस्ट्री हैं, वो हमको देखने को मिलती हैं नॉर्थ इंडिया में, उत्तर भारत में, यानी सिक्किम में बहुत सारी मोनेस्ट्री हैं, हिमाचल प्रदेश में कई सारी मोनेस्ट्री हैं। उसके अलावा आप देखेंगे क्योंकि तिब्बत का जो क्षेत्र है वो भी नॉर्थ इंडिया से ही जुड़ा हुआ है, तो इसलिए उसी तरफ हमको देखने को मिलती हैं। तो इससे धोखा खाकर आप तिब्बती बौद्ध स्वर्ण मंदिर को हिमाचल प्रदेश या सिक्किम ऑप्शन टिक कर सकते हैं, लेकिन इसका जो सही आंसर है वो है कर्नाटक। तो जो तिब्बती बौद्ध स्वर्ण मंदिर है ये आपका कर्नाटक में स्थित है, ना ही हिमाचल प्रदेश और ना ही सिक्किम में। तो ये बात आपको ध्यान रखनी है, क्योंकि बेसिकली ज़्यादातर जब बौद्ध धर्म की बात आती है, मोनेस्ट्री की बात आती है, तो हमारे माइंड में हिमाचल प्रदेश या सिक्किम ही आता है, लेकिन आपको ये बात ध्यान रखनी है। अब हम बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की ओर, यानी जो हमारा अगला क्वेश्चन है उसके बारे में कई बार हम पढ़ चुके हैं। इससे रिलेटेड अदर क्वेश्चन जो 2011 की जनगणना से रिलेटेड है, क्योंकि सिलेक्शन फेज एग्जाम में भी कई सारे क्वेश्चन पूछे गए 2011 की जनगणना से। तो 2011 की जनगणना के अनुसार निम्न में से किसकी साक्षरता दर 90% से अधिक है, यानी आपसे उस राज्य के बारे में पूछा जा रहा है, यानी वो राज्य भी हो सकता है, कोई केंद्र शासित प्रदेश भी हो सकता है, लेकिन यहाँ पर जो चारों आपको दिए गए हैं वो चारों एक राज्य ही है और इनमें किसकी साक्षरता दर 90% से अधिक है, तो ये आपको बताना है। तो अगर देखिए हम बात करें साक्षरता दर की, लिटरेसी रेट की, तो देखिए सबसे पहले नंबर पर पहले भी हम कई बार क्वेश्चन पढ़ चुके हैं कि फर्स्ट अगर हम राज्य में बात करें तो सबसे अधिक जो साक्षरता है वो है केरल राज्य की, जो कि है 94%। तो ये भी हमारी 90% से ज़्यादा हुई, लेकिन आप देखेंगे ऑप्शन में केरल है ही नहीं, तो फिर हम इसको ऑप्शन टिक नहीं कर सकते, यानी जब ऑप्शन में ही नहीं दिया गया तो फिर हमको जो सेकंड नंबर पर या थर्ड नंबर पर जो राज्य हैं उनके बारे में पता होना चाहिए। उसके अलावा बात करें अगर हम यूटी में कौन फर्स्ट है, यानी यूनियन टेरिटरीज में सबसे ज़्यादा जो साक्षरता है वो किसकी है, तो वो है लक्षद्वीप की। तो लक्षद्वीप की साक्षरता यूटी में सबसे ज़्यादा है, यूनियन टेरिटरी में सबसे ज़्यादा आपको मिलेगी लक्षद्वीप की साक्षरता दर, तो वो भी हमारा ऑप्शन में नहीं है। और यहाँ पर जो सही आंसर होगा वो होगा मिजोरम। तो अगर हम बात करें मिजोरम राज्य की, तो इसकी जो साक्षरता दर है वो 90% से अधिक है दिए गए चार ऑप्शन के अंदर। अगर यहाँ पर केरल होता तो फिर हमारा ऑप्शन केरल ही सही होता, लेकिन यहाँ पर आपको अदर ऑप्शन दिए हुए हैं, तो जो मिजोरम की साक्षरता दर है ninety one point फाइव एट परसेंट है। उसके अलावा बात करें अगर हम गोवा की, तो गोवा की साक्षरता दर eighty eight point seven zero percent है और त्रिपुरा की eighty seven point two percent, तो नाइन्टी परसेंट से ज़्यादा जो साक्षरता दर है वो हमारी मिजोरम की है। अगला क्वेश्चन है, मेसोपोटामिया के लोग किससे बनी तख्तियों पर लिखते थे? तो देखिए मेसोपोटामिया एक सभ्यता है, जिस प्रकार से हमारी हड़प्पा सभ्यता रही, सिंधु घाटी सभ्यता रही, उसी प्रकार से मेसोपोटामिया की सभ्यता हुई थी। मिस्र के आसपास वाले क्षेत्र को ही हम मेसोपोटामिया की सभ्यता कहते हैं। और इस सभ्यता के जो लोग थे वो चिकनी मिट्टी से बनी तख्तियों पर लिखते थे, क्योंकि ना तब तो ना कोई स्लेट होती थी ना कोई बोर्ड होता था, वहाँ पर वो चिकनी मिट्टी से जो तख्तियाँ बनती थी उसी में लिखा करते हैं, क्योंकि जैसे हमको प्रमाण मिले उसी के आधार पर जो ऐतिहासिक प्रमाण होते हैं उसी के हिसाब से हम ये अनुमान लगाते हैं कि कैसा जीवन रहा होगा उन सभ्यताओं का। अगला क्वेश्चन है, नालंदा और विक्रमशिला विश्वविद्यालयों की स्थापना किस राजवंश के शासनकाल में हुई थी? तो बात करें अगर हम नालंदा और विक्रमशिला विश्वविद्यालय की स्थापना की तो ये हुई थी पाल वंश के शासनकाल में। तो पाल वंश का शासन उस समय हुआ करता था जब इन विश्वविद्यालयों की स्थापना हुई। और बात करें अगर हम विक्रमशिला विश्वविद्यालय की, तो इसका जो निर्माण है वो कराया भी था पाल वंश के शासक थे धर्मपाल। तो पाल वंश के शासक धर्मपाल के द्वारा ही विक्रमशिला विश्वविद्यालय की स्थापना कराई गई थी। उसके अलावा जो नालंदा विश्वविद्यालय है जो कि हमारा एक वर्ल्ड हेरिटेज साइट्स भी है और बिहार में स्थित है। तो बिहार में स्थित नालंदा विश्वविद्यालय, नालंदा महाविहार भी जिसे हम कहते हैं, वर्ल्ड हेरिटेज साइट्स है और इसका निर्माण गुप्त वंश के शासक कुमार गुप्त ने करवाया था। और इससे रिलेटेड कई सारे इंटरेस्टिंग फैक्ट हैं फैक्ट हैं और साथ ही साथ इससे रिलेटेड स्टोरी भी है। और जब हमने वर्ल्ड हेरिटेज साइट्स के बारे में पढ़ा था तो वहाँ पर हमने आपको नालंदा विश्वविद्यालय के बारे में डिटेल में चीज़ें बताई थी कि क्यों ये यानी यहाँ पर विदेशों से लोग पढ़ने आते थे और पहले ही ये शिक्षा का एक बड़ा केंद्र हुआ करता था। और यहाँ पर जब बख्तियार खिलजी के द्वारा इसमें आग लगाई गई तो फिर कई सारी जो किताबें हैं वो छः महीनों तक जलती रहीं, यानी इसको पूरी तरीके से ध्वस्त कर दिया गया था और अब इसके केवल अवशेष ही बचे हुए हैं और इसीलिए इसको एक वर्ल्ड हेरिटेज साइट्स का दर्जा भी दिया गया। तो उससे रिलेटेड जो भी स्टोरी है, जो भी उसका इतिहास है, यहाँ पर आप आई बटन से उस वीडियो को भी देख सकते हैं जो हमने वर्ल्ड हेरिटेज साइट्स के अंतर्गत बनाया था। वहाँ से आप डिटेल में इसके बारे में इंफॉर्मेशन ले सकते हैं। अभी हम बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की ओर। अगला क्वेश्चन है, निम्न में से किस भारतीय राज्य में गोरी चेन चोटी स्थित है? तो ये एक बेसिकली माउंटेन पीक है गोरी चेन और ये स्थित है अरुणाचल प्रदेश में। तो अरुणाचल प्रदेश जो कि हमारा नॉर्थ ईस्ट का एक राज्य है, वहाँ पर स्थित है ये गोरी चेन चोटी। अगला क्वेश्चन है, निम्न में से कौन सा ताल या आघात वाद्य नहीं है? यानी ताल या आघात वाद्य कौन सा नहीं है? तो यहाँ पर जो हमारा सही आंसर होगा वो होगा सरोद। तो सरोद यहाँ पर ताल या आघात वाद्य नहीं है। अगला क्वेश्चन है, एक सामान्य वयस्क मानव शरीर में लगभग कितने ग्राम मैग्नीशियम होता है? तो आपको बताना है जो मैग्नीशियम की मात्रा है जिसे हम एमजी से डिनोट करते हैं और हमारे शरीर में जो आयरन है वो भी पाया जाता है, साथ ही साथ मैग्नीशियम, ये सारे जो खनिज लवण हैं ये पाए जाते हैं। तो यहाँ पर आपको बताना है एक सामान्य वयस्क मानव शरीर में कितने ग्राम मैग्नीशियम होता है, तो इसकी जो मात्रा होती है होती है ट्वेंटी फाइव ग्राम। तो एक अगर हम सामान्य बात करें तो सामान्य वयस्क मानव शरीर में 25 ग्राम मैग्नीशियम पाया जाता है। अगला क्वेश्चन है, निम्न में से कौन सा पर्वत धौली गंगा नदी के निकट स्थित है? तो देखिए धौली गंगा रिवर है और इसके निकट कौन सा पर्वत स्थित है, तो वो है नंदा देवी पर्वत। तो नंदा देवी पर्वत स्थित है धौली गंगा नदी के निकट। अगला क्वेश्चन है, निम्न में से किस वर्ष में भारत में पहली बार नागरिकता अधिनियम पारित किया गया था? तो देखिए ये जो ईयर था वो था 1955 और 1955 में ही नागरिकता अधिनियम पारित किया गया और नागरिकता से जुड़े हुए जो भी नियम हैं वो बनाए गए कि किसको नागरिकता मिलनी चाहिए किसको नहीं मिलना चाहिए, क्योंकि 1947 में हमारा देश आज़ाद हुआ, पार्टीशन हुआ और उसमें कई सारे लोग कुछ भारत के पाकिस्तान में गए, पाकिस्तान से कुछ भारत में आए, तो उसी लिए काफ़ी सारे जो रूल हैं वो बनाए गए नागरिकता से रिलेटेड और नागरिकता अधिनियम को 1955 में पारित किया गया। और बात करें अगर हमारे भारत के संविधान में तो नागरिकता का जो वर्णन मिलता है वो भाग दो में हमको देखने को मिलता है, आर्टिकल पाँच से इलेवन यानी पाँच से ग्यारह अनुच्छेद पाँच से अनुच्छेद ग्यारह तक जो भी वर्णन दिया गया है वो नागरिकता से संबंधित ही वर्णन हमारे संविधान में दिया गया है। अगला क्वेश्चन है, 21 अक्टूबर 1943 को सुभाष चंद्र बोस ने कहाँ पर स्वतंत्र भारत की अनंतिम सरकार के गठन की घोषणा की थी? तो यहाँ पर बात की जा रही है नेताजी सुभाष चंद्र बोस के द्वारा कहाँ पर अनंतिम सरकार के गठन की घोषणा की गई थी? तो ये था सिंगापुर। और काफ़ी समय जो सुभाष चंद्र बोस जी ने, नेताजी ने वहाँ पर गुजारा, सिंगापुर में गुजारा, जापान में गुजारा, जर्मनी से भी अच्छे संबंध थे नेताजी के। तो 21 अक्टूबर 1943 को स्वतंत्र भारत की अंतिम सरकार की गठन की घोषणा सिंगापुर में की थी सुभाष चंद्र बोस ने। तो ये हमारे आज के इंपॉर्टेंट टेन क्वेश्चन थे जिनके बारे में हमने डिटेल में डिस्कस किया और इससे रिलेटेड PDF आपको हमारे टेलीग्राम चैनल पर पहले से ही अवेलेबल करा दी गई है, वहाँ से आप क्वेश्चंस की प्रैक्टिस कर सकते हैं। और ये सभी हमारे क्वेश्चन LATEST PATTERN पर आधारित हैं। अप्रैल में हुए सीजीएल एग्जाम से ही ये सारे क्वेश्चन लिए गए हैं और आगे भी आपके कई सारे एग्जाम लाइंड अप हैं, जैसे जो CHSL का एग्जाम होना है, उसके बाद MTS का एग्जाम होना है, NTPC CBT -2 के जो कुछ लेवल के एग्जाम बचे हुए थे वो भी होने, साथ ही साथ यूपी लेखपाल का एग्जाम भी होना है यहाँ पर 19 जून को। तो उसके लिए भी ये सारे क्वेश्चन इंपॉर्टेंट रहने वाले हैं। आप इसी तरीके से चैनल से जुड़े रहें। मिलते हैं आपसे नेक्स्ट वीडियो में न्यू इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस के साथ, और तब तक के लिए धन्यवाद।